आठवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख हुआ है, ठीक है। संविधान, संविधान के किस अनु-, अनुच्छेद में? अनुच्छेद 343 से 351 में, ठीक है। आठवीं अनुसूची संविधान के अनुच्छेद 343 से 351 में इसका उल्लेख है। 343 से 351 तक, तक में इसका उल्लेख है, ठीक है। किसका उल्लेख है? ये जो हिंदी समेत 22 भाषाएं हैं राजभाषा, तो इसका उल्लेख है। तो इसको याद करने की एक ट्रिक है। 22 भाषाओं को याद नहीं कर पाते हैं लोग, तो इसी भाषा को याद करने की एक ट्रिक बनाए हैं हम, हमारे द्वारा बनाई गई ट्रिक है। तो देख लीजिए, 22 भाषाओं को हम लिख रहे हैं और एक मतलब काव्य, काव्य के रूप में हो जाएगा और याद करना आसान हो जाएगा। देखिए, गुज पंजाबी, हिंद बांग्ला, बांग्ला, गुज पंजाबी, हिंद बांग्ला, संस्कृत, उर्दू, उड़िया, उर्दू, उड़िया, कन्नकस्मी, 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 मलयाल, मराठी, कन्नकस्मी, मलयाल, मराठी, बोडो, तमिल, असमिया, बोडो, तमिल, असमिया, तेलुगु, कोंक, मणिपुरी, नेपाली, डोग, मैथी, सिंधी, संथाली, इसको याद करने के लिए हम एक काव्य के रूप में लिख दिए हैं, काव्य रूप दे दिए हैं, तो याद बहुत आसानी से हो जाएगा। कहने का मतलब एक इसको तुकांत रचना हम बना दिए हैं जिससे याद करने में सरलता होगी। तो कैसे याद करेंगे देखिए, बहुत आसान हो, हो जाएगा, दो मिनट में याद कर लेंगे आप। बार बार इसको पढ़ेंगे और बहुत आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि ये एक कविता के रूप में हो गया है, काव्य काव्य रूप हो गया है, तुक तुक तुकांत रचना हो गई है, ठीक है। <clears throat> देखिए, गुज पंजाबी हिंद बांग्ला संस्कृत उर्दू उड़िया, कन्न कश्मी मलयालम मराठी बोडो बोडो तमिल असमिया, तेल कोंक मणिपुरी नेपाली डोग मैथ सिंधी सिंधी संथाली। फिर एक बार देखिए, गुज पंजाबी हिंद बांग्ला संस्कृत उर्दू उड़िया, कन्न कश्मी मलयालम मराठी बोडो तमिल असमिया, तेल कोंक मणिपुरी नेपाली डोग मैथ सिंधी संथाली। बहुत आसानी से याद कर लेंगे। और सभी का मतलब देख लीजिए, गुज का मतलब हो जाएगा गुजराती, गुजराती। पंजाबी का मतलब तो पंजाबी हुआ, हिंद का मतलब हिंदी, ठीक है, हिंदी। बांग्ला का मतलब बांग्ला ही भाषा, संस्कृत का मतलब संस्कृत, उर्दू का मतलब उर्दू, उड़िया का मतलब उड़िया भाषा, ठीक है। कन्न का मतलब कन्नड़, कन्नड़ हुआ, ठीक। कश्मीर का मतलब कश्मीरी, कश्मीरी। और मलयाल का मतलब मलयालम, मलयालम। मराठी का मतलब मराठी, बोडो का मतलब बोडो ही भाषा है, तमिल का मतलब तमिल, असमिया का मतलब असमिया ही हुआ, ठीक है। तेलुगु का मतलब तेलुगु, तेलुगु का मतलब क्या हुआ, तेलुगु, ठीक है। कोंक का मतलब हुआ कोंकणी, कोंकणी। मणिपुरी का मतलब मणिपुरी हुआ, नेपाली का मतलब नेपाली ही हुआ। डोग का मतलब हुआ डोगरी, डोगरी एक भाषा है, डोगरी डोग का मतलब हुआ। मैथ का मतलब हुआ मैथिली, ठीक है। सिंधी का मतलब सिंधी हुआ, संथाली का मतलब संथाली ही भाषा है, ठीक है। अब सभी का मतलब समझ गए होंगे और ऐसे याद करेंगे तो बहुत आसानी से याद कर लेंगे। और ये जो काव्य के रूप में लिख दिए हैं और हम ये ट्रिक हम हम बनाए हैं, हमारे द्वारा बनाई गई ट्रिक है और याद करने में बहुत आसानी होती है, क्योंकि दिमाग में काव्य रूप बहुत जल्दी से याद होता है, कोई भी तुकांत रचना जल्दी याद होती है, इसलिए इसको तुकांत हम बना दिए हैं याद करने के लिए, ठीक है। तो याद कैसे करेंगे? गुज पंजाबी, हिंद बांग्ला, संस्कृत उर्दू उड़िया, कन्न कश्मीर मलयालम मराठी, बोडो तमिल असमिया, तेलुगु कोंक मणिपुरी नेपाली, डोग मैथ सिंधी संथाली। तो चार लाइन में इसको याद कर लेंगे 22 भाषाओं को, ठीक है। यही 22 भाषाएं हैं जिसको आठवीं अनुसूची में, कहने का मतलब संविधान के अनुच्छेद 343 से 351 तक में इसका उल्लेख हुआ है। तो ये हुआ हमारा।